हेलो बच्चों, BKSCI channel में आप लोगों का पुनः स्वागत है। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को कार्बनिक यौगिकों के परि-, आपसी परस्पर परिवर्तनों के बारे में बताया था, उसी के अंतर्गत वैसे तो परिवर्तन बहुत से हैं, लेकिन कुछ ऐसे परिवर्तन हम बताना चाहेंगे जिनकी सहायता से आप परिवर्तनों को आसानी से कर सकेंगे। आज मैं आपको एथिल एमीन से मेथिल एमीन में परिवर्तन बताने जा रहा हूँ। इसमें हम पहले ये सूत्र लिख लेते हैं, ethyl amine C H three C H two N H two, ये एथिल एमीन हो गया और इससे बनाना है हमको C H three N H two A methyl amine. यहाँ हम गौर से देखें तो कार्बन श्रृंखला इधर एक दो कार्बन है और इधर एक कार्बन है, मतलब ये निकला हमको कार्बनों की संख्या को कम करना है। पहले वीडियो में हमने बताया था किस प्रकार से किस चीज़ को कम किया जाता है, किस प्रकार से किस चीज़ को बढ़ाया जाता है, कौन सा परमाणु को, उन्हीं का प्रयोग करते हुए मैं बताता हूँ। यहाँ पे देखिए हमने लिख लिया C H three C H two N H two, ये है एथिलेमीन। इसका पहले एन एच टू हम हटाएंगे। एन एच टू हटाने के लिए तरीका बताया था, नाइट्रस अम्ल एच एन ओ टू से क्रिया कराई जाती है। ये क्रिया किस प्रकार से होती है, एन और एन एक साथ निकल जाते हैं, दोनों एन परमाणु मिलकर के एन टू बना लेते हैं, प्लस ओ टू का एक ओ एच टू पे चला जाता है तो एच टू ओ बन जाता है, प्लस अब यहाँ पे एक एच बचा, यहाँ एक ओ बचा, ओ एच बन गया, ओ एच को इससे जोड़ देंगे तो C H three C H two O H बन गया। ये हो गया एथिल अल्कोहल। अब एथिल अल्कोहल को हम लिख लेंगे C H three C H two O H. Ethyl alcohol का अब हमको ये एच हटाने हैं यहाँ से।
एच हटाएंगे, उसके बाद कार्बन को हटाएंगे, कार्बन श्रृंखला कम करने की प्रक्रिया करेंगे। तो एच को हटाने के लिए हमको ऑक्सीकरण कराना पड़ेगा, तो दो ओ से क्रिया करा देते हैं। और ये दो नवजात ऑक्सीजन कहाँ से आते हैं? K two C R two O seven और H two S O four की क्रिया द्वारा आते हैं। अब ये यहाँ से एच टू ओ निकल गया और ये दोनों ओ इसके बीच में आ गए, तो बन जाएगा H two O plus C H three C double O H. इसको कहते हैं एसिटिक अम्ल। एसिटिक अम्ल को पुनः लिख लेते हैं। इसकी क्षार से क्रिया करा देते हैं एन ए ओ एच से, तो एसिटिक अम्ल का एच परमाणु और एन ए ओ एच का ओ एच परमाणु एक में निकल गया तो बन गया एन ए ओ एच। शेष क्या बचा? C H three C double O N A. इसको कहते हैं सोडियम एसीटेट। ये सोडियम एसीटेट बन गया। अब सोडियम एसीटेट को एन ए लिख लिया और इसकी एन ए ओ एच से क्रिया कराएंगे, जैसा कि पहले वीडियो में बताया था कि कार्बोक्सिलिक अम्ल के सोडियम लवण की एन ए ओ एच से क्रिया कराने पर क्या होता है, कार्बन श्रृंखला कम पड़ती है। तो ये कार्बन परमाणु को हटाने के लिए इतने रिएक्शन हमको लिखने पड़े। यहाँ से C double O N A और एन ए ओ एक में निकल जाता है, तो N A N A N A two बन जाएगा और सी ओ ओ ओ यानी सी ओ थ्री प्लस ये वाला एच सी एच थ्री में शामिल हो जाएगा, तो सी एच फोर बन जाएगा। ये बन गया मेथेन। अब मेथेन से हाइड्रोजन परमाणु कम करें तब तो सी एच थ्री बनेगा। तो हाइड्रोजन परमाणु कम करने के लिए हमने बताया था काहे से, क्लोरीन से क्रिया कराई जाती है। C H four plus C L two, तो आगे क्या बन जाएगा, ये एक में निकल गया, एच सी एल बना और एक सी एल वहाँ पहुँच जाएगा, तो बन जाएगा C H three C L. यह है मेथिल क्लोराइड। अब मेथिल क्लोराइड से मेथिल एमीन बनाना है तो NH2 group लाना है हमको, तो इसके लिए हम पोटेशियम छठा C S three C L, ये मेथिल क्लोराइड है, इसकी N A N H two से क्रिया करा दें तो सी एल और एन ए एक में निकल जाएगा, तो आगे बन जाएगा N A C L plus C S three N H two, ये है मेथिल एमीन। अब मान लिया हम कि मेथिल एमीन से मेथिल अल्कोहल बनाना है तो क्या करेंगे, तो जैसे कि अल्कोहल बनाने के लिए ऊपर एन एच टू का एच एन ओ टू से क्रिया कराई गई थी, वैसे यहाँ पर भी हम क्रिया करा सकते हैं। C S three O N H two methyl amine है, इसकी क्रिया एच एन ओ टू से कराएंगे तो एन एन एक में निकल जाएगा, एन टू बन गया और एक ओ एच टू पे चला जाएगा, एच टू ओ बन जाएगा, एच और ओ बचा तो ओ एच हो गया, तो C S three O H बन गया। ये बन गया मेथिल अल्कोहल। अब मेथिल अल्कोहल से मेथिल अल्कोहल बन गया। अब मेथिल अल्कोहल से अगर और कोई भी चीज़ बनाना चाहें तो इसी प्रकार से हम बना सकते हैं। अब यहाँ रिएक्शन तो एक बताई, लेकिन इसमें परिवर्तन बहुत से हो गए, ये ध्यान देने की चीज़ है। जैसे ये था एथिल एमीन से एथिल अल्कोहल, कैसे बनाओगे एथिल एमीन से एथिल अल्कोहल, तो केवल पहला रिएक्शन देना है। अगर आ जाता है एथिल अल्कोहल से एसिटिक अम्ल कैसे बनाओगे, तो दूसरा रिएक्शन केवल देना है। अगर आता है सोडियम एसिटिक अम्ल से सोडियम एसीटेट, तो तीसरा रिएक्शन देना है। सोडियम एसीटेट से मेथेन कैसे बनाओगे, अगर ऐसा आता है तो ये चौथा रिएक्शन देना है। मेथेन से मेथिल क्लोराइड तो पांचवा, मेथिल क्लोराइड से मेथिल एमीन तो छठा, और मेथिल एमीन से मेथिल अल्कोहल तो सातवां रिएक्शन देना है। तो सात परिवर्तन तो ये हो गए, और आठवां कौन, एथिल एमीन से मेथिल एमीन हो गया। अब इनका और परिवर्तन देख लो, एथिल एमीन से एसिटिक अम्ल तो पहला और दूसरा समीकरण देना है।
एस्टिक अम्ल से मेथेन तो तीसरा और चौथा रिएक्शन देना है। मेथेन से मेथिल एमीन बनाना है तो पांचवा छठा रिएक्शन देना है। मेथेन से मेथिल अल्कोहल बनाना है तो पाँच छः सात रिएक्शन लिख देंगे। तो कहने का मतलब ये है कि जो चीज़ बनाना है वहाँ तक हम इसको समीकरणों को लिखते हैं और एक एक परमाणु को धीरे धीरे हटाते हैं और एक एक परमाणु को धीरे धीरे जोड़ते हैं। इस प्रकार से हर प्रकार के परिवर्तन होते रहते हैं। अब हम यहाँ पे ये था एथिल एमीन से मेथिल एमीन। अब इसी को उल्टा हम सोचते हैं। मान लिया हमको बनाना हो मेथिल एमीन से एथिल एमीन, तो methyl amine C H three N H two होता है और ethyl amine C H three C H two N H two होता है। <clears throat> यहाँ हम गौर से देखेंगे तो क्या नज़र आ रहा है, यहाँ पे कार्बन परमाणु एक है, यहाँ कार्बन परमाणु दो हो गए। तो हमको कार्बन परमाणुओं की श्रृंखला को बढ़ाना है। तो जो नियम लिखाए थे, बताए थे पिछले वीडियो में, उन नियमों का प्रयोग करेंगे और हम परिवर्तन करेंगे। सबसे पहले हम लिख लेंगे methylamine C H three N H two. अब इसका एन एच टू ग्रुप हटाना है, इसके लिए क्या किया जाएगा, एच एन ओ टू से क्रिया करा देंगे, जैसे कि ऊपर यहाँ पे हुआ था। तो इसमें एन एन एक में निकल जाएगा, एन टू बन जाएगा, एक ओ एच टू पे चला जाएगा, एच टू ओ बन जाएगा, plus C H three O H, मतलब मेथिल अल्कोहल बन जाएगा। अब मेथिल अल्कोहल <coughs> मेथिल अल्कोहल हम लिख लेंगे अब इसका OH हटना चाहिए और कार्बन श्रृंखला बढ़ाना है। तो कार्बन श्रृंखला बढ़ाने के लिए इसका पहले हम काहे में परिवर्तन करेंगे, एल्किल हैलाइड में। एल्किल हैलाइड में परिवर्तन करने के लिए काहे से क्रिया करानी है, पी सी एल फाइव से। तो एक एच और एक सी एल एक साथ निकल जाएगा, एच सी एल बनेगा। एक सी एल चला जाएगा सी एच थ्री पे, तो बन जाएगा C H three C L methyl chloride plus O जो है पी और सी एल के बीच में आ जाएगा। यहाँ तीन सी एल बचे और पी है, तो P O C L three, तो ये बन गया हमारा मेथिल क्लोराइड। अब methyl chloride C H three C L है, इसकी कार्बन श्रृंखला बढ़ाने के लिए हमने बताया था कि के सी एन या एन ए के सी एन से क्रिया करा देते हैं। देखो के सी एन से जब क्रिया कराएंगे तो सी एल और के एक में निकल गया, आगे बन गया K C L plus C H three C N, ये मेथिल साइनाइड। अब यहाँ गौर करिए, कार्बन परमाणु भी बढ़ गया और नाइट्रोजन भी आ गया। अब ज़रूरत सिर्फ है हाइड्रोजन की। हाइड्रोजन अगर बढ़ा देंगे तो एथिल एमीन बन जाएगी। हाइड्रोजन बढ़ाने के लिए क्या करना पड़ेगा, हाइड्रोजनीकरण करना पड़ेगा या अपचयन कराना पड़ेगा। चौथा नंबर पे अपचयन करा देते हैं, C H three C N plus four H. Four H कहाँ से आते हैं, एस एन और एच सी एल अपचायकों से आते हैं। दो एच सी पे चले जाएंगे और दो एच एन से जुड़ जाएंगे, तो बन जाएगा C H three C H two N H two. ये हो गई एथिल एमीन। इन रिएक्शनों में हम कई परिवर्तन पढ़ लिए, जैसे मेथिल एमीन से मेथिल अल्कोहल, मेथिल अल्कोहल से मेथिल क्लोराइड, मेथिल क्लोराइड से मेथिल साइनाइड और मेथिल साइनाइड से एथिल एमीन, या यूं कह लें मेथिल एमीन से मेथिल क्लोराइड, मेथिल एमीन से मेथिल साइनाइड, मेथिल एमीन से एथिल एमीन। तो ये सारी रिएक्शन है और जो जहाँ तक पूछ रहा है तो वहाँ तक हमको लिखना है। अब जैसे एस्टिक अम्ल है, एस्टिक अम्ल को हम किस प्रकार से अन्य चीज़ों में परिवर्तित करेंगे। एस्टिक अम्ल से फार्मिक अम्ल। एस्टिक अम्ल का सूत्र होता है C H three C double O H और बनाना है हमको फार्मिक अम्ल H C double O H. तो यहाँ पर कार्बन की श्रृंखला, तो यहाँ में कार्बन दो है, यहाँ कार्बन एक है, तो कार्बन श्रृंखला कम करनी है और कार्बन श्रृंखला कम करने के लिए एस्टिक अम्ल या कार्बोक्सिलिक अम्ल के जो है सोडियम या पोटेशियम लवण की सोडियम हाइड्रोक्साइड या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से क्रिया कराई जाती है। तो यहाँ पे हम C H three C double O H acetic अम्ल लिख लेंगे और इसकी एन ए ओ एच से क्रिया कराएंगे तो एच और ओ एच एक में निकल जाएगा तो बन जाएगा C H three C double O N A sodium acetate. Sodium acetate की फिर एन ए ओ एच से क्रिया कराएंगे तो N A two C O three बन जाएगा प्लस सी एच फोर बन जाएगा मीथेन। सी एच फोर की सी एल टू से क्रिया कराएंगे तो एच सी एल बनेगा plus C H three C L बन जाएगा। C H three C L की के ओ एच से क्रिया करा देंगे तो C H three O H methyl alcohol बन जाएगा। और इस मेथिल अल्कोहल का ऑक्सीकरण करा दें C H three O H plus two O, तो यहाँ के दो एच और एक ओ निकल जाएगा एच टू ओ के रूप में। अब बचा यहाँ एक एच और सी, तो एच सी एक ओ और एक ओ यहाँ का बचा हुआ तो डबल ओ एच, ये बन गया फार्मिक अम्ल। तो इस प्रकार से हम नियमों का प्रयोग करके आसानी से एक प्रकार के कार्बनिक यौगिक को एक कार्बनिक यौगिक को दूसरे कार्बनिक यौगिक में बदल सकते हैं। और <clears throat> अगर नियम ध्यान रखेंगे तो परिवर्तन करना बहुत ही आसान होगा। धन्यवाद।